Commercial Bhartiya Knowledge Point में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं ganga expressway के बारे में। तो हम आज के वीडियो में ganga expressway के बारे में कवर करेंगे और मैं आगे एक पुल दिखाऊंगा जो कि गंगा नदी के ऊपर बन रही है, जिसके नाम पे इसका पूरा एक्सप्रेसवे का नाम पड़ा है। तो हम लोग उसको भी कवर करेंगे। मैं आपको दिखाऊंगा कितना बेमिसाल पुल बन रहा है। तो हम लोग आज पूरा उस वीडियो को कवर करेंगे। I hope आपको वीडियो अच्छा लगेगा। तो आओ चलिए फिर शुरू करते हैं। दोस्तों ये जो आप मेरे सामने देख रहे हो ये ganga expressway ही है, लेकिन अभी आगे एक पुल है जिसको अभी आप देखोगे। उस पुल पर चढ़ने से पहले एक मिट्टी का एक जो एक ढांचा तैयार किया जाता है, सीधा पुल पे नहीं चढ़ाया जाता। आपको पता होगा, आप अगर update करते हो तो आपको पता होगा कि पुल पे चढ़ाने के लिए पहले एक मिट्टी का एक ढांचा दिया जाता है, धीरे-धीरे स्लोप बना के उसको ऊपर चढ़ाया जाता है। तो ये वही स्लोप है जो आप देख सकते हो। और आगे चल के इस पुल के ऊपर हम लोग यहाँ पे आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से पुल गया है। और ये पुल आगे जाके गंगा नदी से मिलने वाला है, मतलब गंगा नदी के ऊपर से जाएगा ये। तो ये पूरा ganga expressway का एक हिस्सा है और आप देख सकते हो कितना बेमिसाल लग रहा है पुल। मैं आपको आगे दिखाता हूँ, तो आप चलिए फिर शुरू करते हैं। देख सकते हो कि ये पूरा एकदम अकेला इस एरिया में एक पुल बना हुआ है और यहाँ पे अगल-बगल खेत हैं और आगे आपको नदी भी मिलेगी। दरअसल यहाँ पे खेती बहुत कम होती है क्योंकि ये जो एरिया है ना पूरा नदी वाला एरिया है। तो गंगा नदी का अगर कभी वो ज़्यादा हो जाए, मतलब गंगा नदी ओवरफ्लो हो जाए, तो उस वजह से इस एरिया में ज़्यादा लोग कोई खेती नहीं करते हैं। लेकिन फिर भी समय के साथ साथ ये एरिया लोगों ने अपने उसमें लेकर यहाँ पे खेती करना शुरू कर दी है, जिन जिनका खेत है। तो दोस्तों आप ये पुल देख सकते हो, अभी ये पुल बन रहा है। इसके ऊपर जो पिलर होते हैं वही बन चुके हैं, बीम भी डाल चुके हैं और ऊपर जो एक्सप्रेस वे के दोनों साइड दोनों लेन का जो होता है हिस्सा वो भी तैयार कर दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। और एक लेन में मैं आपको बता दूं, एक जो आपका एक पूरा लेन गया उसमें तीन के अंदर तीन लेन मिलेंगे, और चाहे वो राइट साइड हो चाहे वो लेफ्ट साइड हो। और दोस्तों आप ये देख सकते हैं यहाँ पे आप कितना बेमिसाल लग रहा है और शेप में यहाँ पे जा रहा है पूरा एक्सप्रेसवे। और यहाँ पे आपको आगे मैं दिखाऊंगा क्रेन से किस तरीके से काम चल रहा है। और यहाँ पे ये पूरा एरिया आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। ये पूरा जो आपका मैं दिखा दूँ, ये जो पूरा हिस्सा है ये आपका मेरठ से होते हुए प्रयागराज की तरफ गया हुआ है, ये पूरा का पूरा हिस्सा। और ये एक्सप्रे ये जो पूरा एक्सप्रेसवे जो ये पुल का हिस्सा है ये लगभग लगभग आपको मैं बताऊँ 700 मीटर के बराबर है। लगभग ये पूरा पुल 700 मीटर इतना लंबा है। और आपको मैं बता दूं ये पुल अभी भी बन रहा है। अभी सिर्फ इसे पिलर लगाया गया है, बीम डाल दिया गया और बीम डालने के बाद इसके ऊपर जो आपका जो दोनों लेयर होता है वो डाल दिया गया है। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे बगल में मैं बता दूं राइट साइड में आप देख सकते हैं जो येलो येलो से आपको खेत दिख रहा है, यहाँ पे सरसों की खेती चल रही है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी भी यहाँ पे बहुत सारे पिलर लगा के उसके पिलर के साथ जोड़ने का भी जो काम होता है वो भी चल रहा है। आप मेरे लेफ्ट साइड में देख सकते हैं यहाँ पे कितनी ज़्यादा छोटा यहाँ पे जो खंभे हैं वो गाड़े जा रहे हैं। और यहाँ पे आपको अभी मैं आगे यहाँ पे दिखाऊंगा अभी जो मेजर कंस्ट्रक्शन हो रहा है वहाँ राइट साइड में आप देख रहे होंगे आपको एक अलग सा एक पुल के ऊपर भी एक, एक हिस्सा दिख रहा होगा, वो मशीन लगी हुई। तो दोस्तों वहाँ पे मेजर काम हो रहा है। अभी फ़िलहाल मैं आपको इस वीडियो में यही पूरा ये कवर कराना है, मुझे ये आपको पुल दिखाना है जो जो यहाँ से एकदम लंबा पुल गया है ये 700 मीटर का, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे ये अलग राइट साइड में यहाँ पे पूरे बीम रखे हुए हैं जिसके ऊपर से ये आपका पुल जाएगा, ये पूरा रखा हुआ है, ये सब आप देख सकते हैं यहाँ पे।
और यही उसको आगे लगाया जाएगा। ये अभी इसलिए यहाँ पे रखा गया है, नदी आगे आपको नदी मिलेगी तो उस नदी से दूर रखने के लिए इसको यहाँ पे ला के रखा गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये पूरा एकदम अपडेट है और आ, यहाँ पे आ, काम काफ़ी ज़्यादा तेज़ी चल रही है। I hope आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं अगला अपडेट जो है वो उसको अगले अपडेट में दूंगा। तब तक के लिए आप इस वीडियो को एंजॉय करिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।